हेलो अबर्यों वेलकम बैक तो मैं चेनल आज मैं आपको पर्फेक्ट शॉट अंब्रेला स्लीप बनाना बताऊंगी और अंब्रेला स्लीप के अंदर हम नॉर्मल स्लीप भी अटेच करेंगे और अगर आपके बास फैब्रिक कम है तो आप पहले पेपर कटिंग कर ले तो मही डायरेक्ट फैब्रिक पर कटिंग कर रही हूं और दोनों स्लीप को साथ में कट करेंगे तो उसके लिए डबल फैब्रिक ले ले लेंगे और इसकी लेंद और विद दोनों 15 इंच है अब दोनों फैब्रिक को पिंसे सैट करके डबल फोल्ड कर लेना है इसके बाद फोर्क लेरेक्ट कर देंगे इस तरह से सरकल डो कर लेना है अब इसे कट कर लेंगे अब जहां से हमने 7.5 की मार्किंग की थी उसी कॉर्नर से हम 2 इंच की मार्किंग करेंगे इस तरह से राउंड शेफ डो करके कट कर लेंगे इस घृद로 करना है और दोनों में इसे कोई एक साइट को कट कर लेना है अब कटिंग वाली साइट से हमें 1 इंच पर मार्क करना है और इसे हल्का राउंड में लेते हुए शेफ डो कर लेना है इस तरह से शेप रो होने के बाद इसे कट कर लेंगे अब इसी साइड में हम अंदर वाले सरकल में पॉइंट फाइफ का गैप रखेंगे और पॉइंट फाइफ का गैप लेते हुए हम हाफ सरकल रो करेंगे इस तरह से सरकल रो होने के बाद इसे कट कर लेना है तो इतनी कटिंग होने के बाद इसे ओपन कर लेंगे तो इस तरह से दोनों अम्ब्रेला स्लिप्स की कटिंग कंप्लीट हो गई है तो दोनों अम्रेला स्लिप्स में हमने पीको कर लिया है तो अब स्लिप्स को फोल्ड करके सेंटर मार्क कर लेंगे अब यह सेंटर मार्क को हम शोल्डर के सेंटर से जोइन करेंगे तो एक साइट स्लिप्स अटेज हो गई है इसी तरह से दूसरे साइट भी अटेज कर लेंगे अम्रेला स्लिप्स अटेज हो गई है अब इसके उपर नॉर्मल स्लिप्स अटेज करेंगे तो नॉर्मल स्लिप्स में न फाइप इंच की रखी है तो आप स्लिप्स को जोइन कर लेंगे तो नॉर्मल स्लिप्स और अम्रेला स्लिप्स अटेज हो गई है इसी तरह से दूसरे साइट भी अटेज कर लेना है तो दोनों स्लिप्स कम्प्लीट हो गई है अब इसमें मैन फिटिंग लगा लेंगे तो इस तरह से ब्लाउस और अम्रेला स्लिप्स रेडी हो गई है आपको शॉर्ट अम्रेला स्लिप्स डिजाइन कैसे लगी गाईज मुझे कमेंट करके जरूर बताईए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स वर वोचिंग